Hello everyone and welcome to the channel of KV Teachers Guild. So students, today in this video we are going to do revision of class 3rd EVS for periodic test 2. PT2 में जितने भी आपके चैप्टर्स आ रहे हैं थर्ड क्लास EVS में, सभी चैप्टर्स के क्विक रिवीजन हम लोग कर लेते हैं। First of all I show you the syllabus की कितने चैप्टर्स आपके आ रहे हैं। तो देखिए जनवरी में शेड्यूल्ड होते हैं तो दिसंबर तक बिफोर विंटर ब्रेक जितना सिलेबस आपका स्प्लिट अप में है वो पूरा आपका PT2 में आता है। तो देखिए ये सेवन चैप्टर्स आ रहे हैं। सबसे पहला चैप्टर है sharing our feelings, the story of the food, making pots, games we play, here comes a letter, a house like this, our friends, animals. Okay, तो ये सेवन चैप्टर्स आपके PT2 में आएंगे। जल्दी से एक बार इनके क्विक रिवीजन कर लेते हैं। ये आपकी फर्स्ट वीडियो है। Before that if any child is new to the channel, video के नीचे देखिए राइट साइड में रेड कलर से सब्सक्राइब लिखा होगा, उस पर टैप कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, सो that next time जो वीडियो आपकी क्लास की आएगी आप उसको मिस ना करें। Okay, so here is the very first chapter, sharing our feelings. चलिए स्टार्ट करते हैं। We will do some multiple choice questions, MCQ of this chapter, and the very first question is a special way in which some points are raised on a paper to read by people who can not see, उसे क्या कहते हैं? एक स्पेशल तरीका होता है जिसमें कि पेपर के ऊपर कुछ पॉइंट्स को रेज करके लिखा जाता है ताकि जो लोग देख नहीं सकते वो फिंगर्स उनके ऊपर घुमा के पढ़ सके कि क्या लिखा है। तो उस राइटिंग को क्या कहते हैं? Your options are A Egyptian writing, B phonics, C Braille. तो इसे कहते हैं ब्रेल। आपका ऑप्शन सी यहां पर करेक्ट है। और किसने ये इन्वेंट की थी? लुइस, स्पेलिंग भी देख लेना, L O U I S Braille, B R A I double L E. ये नाम आप जरूर याद रखना, इंपॉर्टेंट है। एक और चीज इनके बारे में, ये किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? तो ये बिलोंग करते हैं फ्रांस से। ओके, फ्रेंच एडुकेटर थे ये एक, और बचपन में ही हिमसेल्फ लॉस्ट his eyes, उनकी आंखें चली गई थी, तो उन्होंने अपने जैसे कुछ लोगों के लिए इस ऐसी एक स्क्रिप्ट बनाई थी। तो ब्रेल कहते हैं, लुइस ब्रेल ने उसको इन्वेंट किया था। लुइस ब्रेल बिलोंग करते हैं फ्रांस से। देखिए इस तरीके से होता है। आपको हो सकता है एग्जाम में ये पूछ लिया जाए, क्योंकि एनसीईआरटी में कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं कि इसमें कितने वो किस तरीके से लिखा जाता है। ए, अगर एक बॉक्स के अंदर लेफ्ट कॉर्नर में पॉइंट रेज्ड है तो उसका मतलब है वो ए, दो पॉइंट्स रेज है ऊपर नीचे तो उसका मतलब है बी, दो पॉइंट्स रेज है ऊपर की तरफ तो सी, डी, ई, एफ। तो ये इस तरीके से लिखे जाते हैं। आप थोड़ा सा एक बार पॉज करके इनको देख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है how is Braille read. आप ब्रेल को पढ़ते कैसे हैं? ये ब्रेल स्क्रिप्ट है, इसे कैसे पढ़ा जाता है? By running the fingers on the raised dots, raised dots के ऊपर फिंगर्स को रन करा के, by running the palm on the face raised dots, अपनी पाम को, हथेली को उसके ऊपर रन करा के, by running the fingers on the dots that are not raised, जो रेज्ड नहीं है उनके ऊपर अपनी फिंगर्स को रन करा के। तो यहाँ पर तो क्लियर है, ऑप्शन ए करेक्ट है। जो रेज्ड है आप उनके ऊपर हाथ घुमाते हैं, रन कराते हैं अपने हैंड को, और आपको पता फिंगर्स को, और आपको पता लगता है कि क्या वर्ड ये लिखा हुआ है। देखिए इस तरीके से इसको पढ़ा जाता है, अगर आप देख सकते हैं। देखिए ये लिखी हुई है लुइस ब्रेल, सॉरी ये लिखी हुई है लुइस ब्रेल ने जो इन्वेंट की थी ब्रेल स्क्रिप्ट, और आप फिंगर से इसको उनको पॉइंट्स को टच करके पढ़ते हैं। Next is according to Nani what children these days don't know. ये आपके चैप्टर से लिया गया है। नानी कहती है कि आजकल के बच्चों को ये काम तो बिल्कुल आता ही नहीं है। वो कौन सा काम था? आपके ऑप्शंस हैं how to switch on the radio, radio कैसे स्विच ऑन करनी है, टू रीड प्रॉपरली, अच्छे से पढ़ना नहीं आता, टू कट वेजिटेबल्स प्रॉपरली, तो उनको वेजिटेबल्स प्रॉपरली कट करना नहीं आता, और ये नानी का फेवरेट काम था वेजिटेबल्स कट करना, ऑल्दो उनको दिखाई नहीं देता था फिर भी वो बहुत अच्छे से सब्जी काट लेती थी। ओके, तो ऑप्शन यहाँ पर आपका सी करेक्ट है। आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये देखिए थोड़ा सा अगर आप उससे पिक्चर से थोड़ा याद रख सकें। People who can not see recognise people by, जो लोग देख नहीं सकते वो दूसरे लोगों को कैसे पहचानते हैं। अब पढ़ तो लिया आपने, डॉट्स के ऊपर फिंगर्स को रेज करा के आपको बताना है कि कौन एंटर किया है। बाय स्मेलिंग देम, उनकी स्मेल से, from the sound they make as they move, जो वो साउंड करते हैं जब वो मूव करते हैं तो जो साउंड आती है उससे, या फिर दोनों से। तो देखिए जो लोग देख नहीं पाते उनकी बाकी सेंसेस बहुत स्ट्रांग होती है, उनकी स्मेलिंग की सेंस, हियरिंग की सेंस बहुत स्ट्रांग होती है, टच की सेंस भी बहुत स्ट्रांग होती है। अगर वो किसी एक पर्सन को एक बार टच कर ले तो फिर भूलते नहीं है, वो वैसे ही पहचान देते हैं कि कौन मतलब आया है, आपकी जो मोमेंट है उससे पहचान लेंगे कि कौन जा रहा है। तो यानी कि यहाँ पर आपका ऑप्शन सी करेक्ट है। स्मेल से और साउंड से दोनों से वो पहचानते हैं लोगों को। Seema's nani was very fond of, Seema की जो नानी थी वो उन्हें क्या काम बहुत अच्छा लगता था? कटिंग वेजिटेबल्स, ये पहले भी हम लोग बता चुके हैं। What does Seema's father do every morning for her nani? Seema के जो फादर थे वो हर सुबह नानी के लिए क्या करते थे, क्योंकि नानी को दिखाई नहीं देता था। Switch on the radio, radio switch on करते थे, help her in cutting vegetables, vegetable cut करने में हेल्प करते थे, या फिर read the newspaper aloud to her, जोर से उनके लिए न्यूज़पेपर पढ़ते थे। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी करेक्ट है, जोर से उनके लिए न्यूज़पेपर पढ़ते थे। People who can not see faces problem in, जो लोग देख नहीं सकते उन्हें किस चीज में ज्यादा प्रॉब्लम आती है? आपके ऑप्शन हैं रीडिंग, राइटिंग या फिर वॉकिंग। तो रीडिंग तो इजी है, देखा कि आपने ब्रेल स्क्रिप्ट है, लेकिन राइटिंग में उन लोगों को काफी प्रॉब्लम आती है क्योंकि ब्रेल से सुई से लिखना और ऊपर से आपको दिखाई नहीं देता, वो डेंजरस भी हो सकता है और दूसरी स्क्रिप्ट उनको आती नहीं है। वॉकिंग वो चल तो लेते हैं इजीली, फिर भी स्टिक की हेल्प से रीड भी कर लेते हैं, लेकिन राइटिंग में बहुत प्रॉब्लम है जो ब्लाइंड पीपल है उनको। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी करेक्ट है। Braille script is based on how many points? Important question है क्योंकि एनसीईआरटी में दिया भी हुआ है और ब्रेल स्क्रिप्ट मैंने आपको दिखाई भी थी, अगर उसने उसमें आपने पॉइंट्स को नोट किया हो। ब्रेल स्क्रिप्ट में मैक्सिमम कितने पॉइंट्स होते हैं? फाइव, सिक्स या फिर सेवन। तो देखिए उसमें सिक्स पॉइंट्स होते हैं। इस तरीके का आपका बॉक्स था, one two three four five six, ये छह पॉइंट्स हैं। कभी ये वाला रेज होता है तो उसका मतलब ए होता है, ये दोनों रेज्ड है तो बी होता है, ये दोनों रेज्ड कौन से है उस पर डिपेंड करता है कि कौन सा अल्फाबेट लिखा हुआ है। बट अगर टोटल आप पॉइंट्स की बात करें तो there are six points, यानी कि आपका ऑप्शन यहाँ पर बी करेक्ट है। इस तरीके से देखिए छह पॉइंट्स हैं, ये वाला रेज है तो ए, ये दो रेज है तो बी, ये दो तो सी, थ्री तो डी, ये तो ई, बाकी पॉइंट्स ये होते हैं। ये एनसीईआरटी की ही पिक्चर है।
Next is three problems faced by blinds. जो लोग देख नहीं सकते कौन सी तीन प्रॉब्लम उनको आती है। रीड राइट सी प्रॉपरली, देखने पढ़ने में, वॉक करने में और देखने में properly. Eat hear and walk, खाने में, सुनने में और वॉक करने में। Eat listen and walk, hear walk and eat. तो ईटिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं है, सुनने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट है यहाँ पर। Who is creator of Braille? Braille के क्रिएटर कौन है? ये फर्स्ट ऑप्शन ही आपका करेक्ट है, लुइस ब्रेल। और यहाँ पर इनकी पिक्चर भी आपको दी हुई है, हो सकता है आपको पिक्चर देके पहचानने के लिए बोल दें कि आइडेंटिफाई this educator और इन्होंने क्या किया था। Next question is Louis Braille belong to which country? Louis Braille किस कंट्री से बिलोंग करते थे? इंग्लैंड, स्पेन या फिर फ्रांस? ये मैं स्टार्टिंग में ही आपको बता चुकी हूँ, वो फ्रांस से बिलोंग करते थे, फ्रेंच एजुकेटर थे। Seema was selected in which sport? Seema की नानी देख नहीं सकती थी, भैया को भी प्रॉब्लम थी, और जो सीमा थी वो किस स्पोर्ट में सेलेक्ट हुई थी? आपके ऑप्शन हैं बास्केटबॉल, फुटबॉल या फिर क्रिकेट। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन ए, बास्केटबॉल में वो, सॉरी फुटबॉल, ऑप्शन आपका बी करेक्ट है। फुटबॉल की टीम में वो सेलेक्ट हुई थी, जबकि रवि भैया ने कहा था कि आप मुझे भी फुटबॉल खेलना सिखा दो। तो ये थे इस चैप्टर के question answers. Now let's move to the next chapter. Okay, so our next chapter is the story of food. Story of food ये आपका नेक्स्ट चैप्टर है, the story of the food. And नाम से ही सजेस्ट uh, हो जाता है, आपको से पता लग जाता है कि फूड के बारे में होगा, लेकिन इसमें कहीं ना कहीं थोड़ा वर्क जो होता है फैमिलीज में, जेंडर बायसनेस जो होती है वर्क को लेके कि ये वर्क वुमेन ही करेंगे, ये मेन ही करेंगे, उसके बारे में भी थोड़ा सा दिया हुआ है। तो चलिए इसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख लेते हैं। The very first question is which of the following things we get from plant. इनमें से कौन सी चीज़ आपको प्लांट से मिलती है? आपके ऑप्शंस हैं एग्स, हनी या फिर पेपर। तो एग्स आप जानते हैं हेन देती है, हनी हनी बीज, यानी कि दोनों ही एनिमल्स और इंसेक्ट से मिलते हैं। थर्ड पेपर आपका करेक्ट आंसर है, दिखा भी देती हूँ दिखती कैसे। पेपर बोलते हैं काली मिर्च को ऐसे, और ये आपको प्लांट से मिलते हैं, प्लांट प्रोडक्ट है, तो यानी कि ऑप्शन सी आपका करेक्ट है। Next is which of the following we get from animals. इनमें से कौन सा एनिमल प्रोडक्ट है? टर्मरिक, मीट या फिर स्पिनच। टर्मरिक और स्पिनच दोनों प्लांट प्रोडक्ट है। मीट आपका जो है वेरियस एनिमल्स से मिलता है, तो यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट है। कहने का मतलब है इस चैप्टर में सबसे पहले तो आपको animals product and plant product के बारे में पता होनी चाहिए कि क्या चीज़ आपको प्लांट से मिलती है, कौन सी चीज़ एनिमल से मिलती है। Next is which thing you can take when you have cough and cold. अगर आपको कॉफ एंड कोल्ड है, खांसी और जुकाम है, तो आप क्या लेंगे? मिल्क विद टर्मरिक, हल्दी का दूध लेंगे, हनी विद सॉल्ट, शहद लेंगे सॉल्ट के साथ, या फिर क्लोव ऑयल, लौंग का जो तेल है उसको लेंगे। तो अगर आपको कोल्ड एंड कफ है तो आप मिल्क लेते हैं टर्मरिक के साथ। Next is if you have a stomach ache, अगर आपको पेट में दर्द है you can take, तो आप क्या लेंगे? आपके ऑप्शन हैं A ajwain and black salt with water, अजवाइन और काला नमक पानी के साथ, hot milk with turmeric powder, turmeric powder जो है उसको लेंगे गर्म दूध के साथ, या फिर गार्लिक। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है A ajwain with black salt and water, and this question is important.
देखिए थोड़ा सा देख लीजिए, अजवाइन ऐसी दिखती है और ये ब्लैक सॉल्ट है। पिक्चर से शायद आपको याद रहे कब लेते हैं, जब आपको स्टमक एक हो, पेट में दर्द हो। Which of the following is a medical medicinal plant, इनमें से कौन सा एक मेडिसिनल प्लांट है, मैंगो, नीम या फिर कैक्टस, जिसका यूज बहुत सारी मेडिसिन में होता है। तो इसका ऑप्शन है ऑप्शन बी करेक्ट है आपका, नीम। नीम, तुलसी, ये सारे आपके मेडिसिनल प्लांट हैं। Aloe vera also, aloe vera option में नहीं है although. Next is in Ayurveda which plant is known as king of medicinal plant, किसको मेडिसिनल प्लांट का किंग कहा गया है आयुर्वेद में? आपके ऑप्शन हैं तुलसी, नीम एंड एलोवेरा। सबसे पहले तो ये देख लीजिए कि तीनों ही आपके मेडिसिनल प्लांट है। अगर क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए तीन मेडिसिनल प्लांट के नाम लिखिए, तो तुलसी, नीम एंड एलोवेरा आप लिखेंगे। और इसका राजा किसको कहते हैं, किंग, जिसके बहुत सारे फायदे होंगे obviously, that is aloe vera. Option आपका सी करेक्ट है। ऐसा दिखता है aloe vera. Next is we eat root of dash plant. आप किस प्लांट की रूट खाते हैं, जड़ खाते हैं? शुगर केन, गन्ना जिसको आप कहते हैं, इसका आप स्टेम खाते हैं, तना। बीट रूट, इसकी आप रूट खाते हैं। स्वीट पोटैटो, पोटैटो और स्वीट पोटैटो दोनों का आप स्टेम खाते हैं। ये बच्चों को लगता है कि जो शकरकंद बोलते हैं इसको हिंदी में, या फिर पोटैटो जो है उनकी आप जड़ खाते हैं, क्योंकि वो जो पोटैटो आपका वो ज़मीन के अंदर होता है, बट ऐसा नहीं है, वो स्टेम है। या फिर बोथ बी एंड सी, तो बोथ बी एंड सी भी नहीं है, इसमें करेक्ट आंसर है आपका बीट रूट। बीट रूट जो है आप उसकी रूट खाते हैं, ऑप्शन बी करेक्ट है आपका। ये देखिए। Next is we eat leaves of, आप किसमें से किसी की पत्तियां खाते हैं? स्पिनच एंड मिंट, कैरेट या फिर रेडिश एंड पोमेग्रेनेट। तो रेडिश की आप जड़ खाते हैं, कैरेट की भी आप जड़ खाते हैं, पोमेग्रेनेट का आप फ्रूट खाते हैं, स्पिनच और मिंट इन दोनों की आप पत्तियां खाते हैं। स्पिनच को हिंदी में बोलते हैं आप पालक और मिंट है आपका पुदीना। आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन is दोनों आप दोनों के आप पत्तियां खाते हैं। We eat fruit of which plant, किसका आप फ्रूट खाते हैं? कॉलीफ्लावर फ्लावर, ब्रोकली भी फ्लावर है, एप्पल और ऑरेंज, ये दोनों आपके फ्रूट्स हैं। कहने का मतलब है यहाँ से एक क्वेश्चन बनता है आपका, एक क्वेश्चन ये जरूर पूछा जाएगा किस प्लांट का कौन सा पार्ट खाया जाता है। एक आपको प्लांट प्रोडक्ट जो फूड है और एक एनिमल प्रोडक्ट और एक which part of plant is eaten, ये दोनों क्वेश्चन आप प्रिपेयर कर लीजिएगा। Which of the following seed is eaten, इनमें से किसका सीड खाया जाता है? Rice, maize, wheat, onion, turmeric, garlic, spinach या फिर कैबेज। तो इसमें राइस, मेज, मक्का और वीट जो है इनका आप बीज खाते हैं। अगर आप इनको कहीं डाल दें तो इनका पेड़ भी बन जाएगा, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पर ए करेक्ट है। Which of the following is called food sorry food factory of the plant, इनमें से किसको प्लांट की फूड फैक्ट्री कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर इलेवन, आपके ऑप्शंस हैं स्टेम या फिर लीव्स या फिर रूट।
तो जैसा कि आप जानते हैं फैक्ट्री में चीज़ें बनती है तो यानी कि प्लांट में कहाँ पर चीज़ें प्रोड्यूस होती है, बनाई जाती है, तो लीव्स में होती है। ऑप्शन आपका बी करेक्ट है। Which plant have waxy coating on the surface of leaves? किस प्लांट की लीव पर, पत्तियों पर वैक्स जैसी कोटिंग होती है? वैक्स बोलते हैं हम लोग मोम को, उसके ऊपर अगर आप पानी डाल देंगे तो वो नीचे फिसल जाएगा, रुकेगा नहीं। मशरूम, लोटस या फिर पोमेग्रेनेट। तो इसका करेक्ट आंसर है लोटस, ऑप्शन आपका बी करेक्ट है। ये देखिए इसकी पत्तियां ऐसी होती है लोटस की, अगर आप पानी डालते हैं यहाँ पर, यहाँ पर, तो वो फिसल के नीचे आ जाएगा, रुकता नहीं है पानी इनके ऊपर। नेशनल ट्री ऑफ इंडिया, ये तो आपको पता होना चाहिए, नीम, पीपल या फिर बैनियन। तो बैनियन ट्री है, कई बार बच्चों को लगता है कि पीपल है, पीपल नहीं है, बैनियन ट्री हमारा नेशनल ट्री है, राष्ट्रीय पेड़। ये देखिए ऐसा दिखता है। और बैनियन में आप जानते होंगे अकेला ऐसा ट्री है जिसकी ब्रांचेस के ऊपर भी उसकी जो है रूट्स होती है, जड़ें होती हैं ऊपर, और वो नीचे आती रहती है जब तक कि वो ज़मीन से मिल नहीं जाती। काफ़ी बड़ा पेड़ होता है। बैनियन को हिंदी में बरगद बोलते हैं। किचन ऑफ प्लांट आसान क्वेश्चन है, जहाँ पर खाना बनाया जाता है, तो आपके घर में किचन में बनता है। प्लांट में खाना कहाँ बनता है? पत्तियों में। ऑप्शन आपका बी करेक्ट है। Who should help in cooking food in family? घर में खाना बनाने में किसको हेल्प करनी चाहिए, मदर को, फादर को या फिर सभी को? तो फूड बनाना एक बेसिक लाइफ स्किल है, ऐसा कोई बात नहीं है कि सिर्फ फीमेल ही बनाएंगे या मेल ही बनाएंगे, ये घर में सबका काम है, हेल्प सबको करनी चाहिए। ऑप्शन आपका सी करेक्ट है। What part of clove is eaten? Clove लौंग जो है उसका कौन सा पार्ट खाया जाता है? आपके ऑप्शन हैं फ्लावर, फ्रूट या फिर बर्ड। पहले तो क्लोव दिखा देते हैं, लौंग ये है जब आपके दांत में दर्द हो, टूथ एक हो, तब ये खाई जाती है, ओके। और इसका कौन सा फ्लावर पार्ट खाया जाता है? बर्ड। ये इसकी बर्ड है, कली है। तो किसकी बर्ड खाई जाती है, किसकी रूट्स खाई जाती है, किसकी जो स्टेम है वो खाया जाता है, किसका लीव्स खाई जाती है, किसका फ्रूट खाया जाता है, किसका फ्लावर खाया जाता है, ये आपको एक एक दो दो एग्जाम्पल इनके पता होने चाहिए। बर्ड क्लोव बता दिया, रूट रेडिश कैरेट ये जो है इनके रूट खाए जाते हैं, स्टेम शुगर केन और पोटैटो लीव्स खाए जाते हैं, स्पिनच, मिंट, फ्रूट तो बहुत सारे हैं आपके पास जिनके फ्रूट खाए जाते हैं, flower, cauliflower, cabbages, sorry not cabbage, cabbage की लीव्स खाई जाती है, ब्रोकली, कचनार, इनके आपके फ्लावर खाए जाते हैं। तो ये था आपका नेक्स्ट चैप्टर जिसका नाम है the story of food. Now let's move to the last chapter of this video. जो नेक्स्ट चैप्टर है आपका the sorry the story of food के बाद, that is making pots, pots बनाने के बारे में है, जिसमें कि आपको पॉटर का और एक स्टोरी दी हुई है। सबसे पहले एक स्टोरी है दो बर्ड्स की, एक क्रो है and one is a bird, Fudguddi and Banate. तो स्टोरी, वो स्टोरी के थ्रू आपको डिफरेंट जो पॉट बनाने के लिए डिफरेंट स्टेप्स जो होते हैं, जो चीज़ें रिक्वायर्ड है उसके बारे में बताया हुआ है। तो चलिए इससे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं उनको जल्दी से एक बार कवर कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है द स्टोरी इज अबाउट, ये जो कहानी है आपकी चैप्टर में ये किसके बारे में है? क्रो, स्पैरो, क्रो पीकॉक या फिर स्पैरो एंड वुडपेकर। तो ये है क्रो और स्पैरो के बारे में, जहाँ पर कि क्रो जो है वो स्पैरो के जो एग्स हैं वो खाना चाहता है, लेकिन स्पैरो कहती है कि पहले अपनी बीक साफ करके आओ तुम, जिसके लिए उसको पानी चाहिए, पानी उसको के लिए उसको बर्तन चाहिए, और किस तरीके से वो फिर पॉटर के पास जाता है और वेरियस स्टेप्स को फॉलो करता है उसको बनाने के लिए, तब तक काफ़ी लेट हो चुका होता है और वो अपने बच्चों के साथ जा चुकी होती है। यानी कि crow and sparrow correct answer है। नाम भी आपको पता होना चाहिए, क्रो का नाम था बनाटे और स्पैरो का नाम था फुदगुदी। आगे आते हैं, the promise was about eating. जो प्रॉमिस था वो क्या खाने के बारे में था, बेबीज फूड या फिर एग्स? तो प्रॉमिस था एग्स खाने के बारे में कि जो जिस जो पहले अंडे देगा वो जो दूसरा पर्सन है वो उसके एग्स को खा लेगा। तो ऑप्शन आपका सी करेक्ट है यहाँ पर। Who laid eggs first, सबसे पहले अंडे कौन देता है? तो स्पैरो देती है, ऑप्शन बी करेक्ट है। Where the crow went to clean its beak, अपनी बीक को क्लीन करने के लिए जो क्रो है वो कहाँ जाता है, रिवर के, रिवर में, पॉन्ड में या फिर टैप में? तो इसमें आपका ऑप्शन ए करेक्ट है, वो रिवर के पास जाता है पानी के लिए। What the potter said to the crow, potter crow को क्या कहता है? Go and get some water, जाओ और पानी ले आओ। Go and get some clay, जाओ कुछ क्ले ले आओ, क्ले मिट्टी ले आओ। Go and get some hay, या फिर जाओ कुछ घास ले आओ। एच ए वाई हे, हे मतलब होता है घास। तो पॉटर को क्या चाहिए बर्तन बनाने के लिए, घड़ा बनाने के लिए, पॉट बनाने के लिए? क्ले, तो वो क्ले ही मंगवाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पर बी करेक्ट है। अब क्ले के बाद क्ले जो वो पिट के पास जाता है क्ले लेने के लिए, तो वो कहता है कि गड्ढा खोदना पड़ेगा आपको मिट्टी के लिए, उसके लिए आपको ट्रॉवल चाहिए होगा। इसको बोलते हैं ट्रॉवल, जिसे आप हिंदी में खुरपी भी बोलते होंगे। तो ट्रॉवल के लिए वो किसके पास जाता है? आपके ऑप्शन है गोल्ड स्मिथ, पॉटर या फिर ब्लैक स्मिथ। तो गोल्ड स्मिथ सुनार को बोलते हैं, वो तो सोने का ये तो लाएगा नहीं, तो यानी कि वो ब्लैक स्मिथ के पास जाएगा, जिसको हिंदी में लोहार कहते हैं, क्योंकि वो लोहे का काम करता है। तो ट्रॉवल लेने के लिए वो किसके पास जाता है? ब्लैक स्मिथ के। तो यानी कि यहाँ पर आपका ऑप्शन सी करेक्ट है। Who all help the crow in making of the pot, pot बनाने के लिए क्रो की हेल्प किस किस ने की? Blacksmith, clay pit, trowel, potter या फिर goldsmith, washerman, potter, postman, sparrow या फिर ब्लैक स्मिथ। तो हेल्प की थी blacksmith, clay pit, trowel and potter ने। ब्लैक स्मिथ ने बनाया था ट्रॉवल, ट्रॉवल ने फिर क्ले पिट के पास जाके गड्ढा खोदा था, उससे मिट्टी कलेक्ट की थी, क्ले लेके आया था वो, क्ले से पॉटर ने पॉट बनाया था। तो यानी कि आपका option C correct, A correct है, और आपको ये सीक्वेंस भी पता होना चाहिए। आगे क्वेश्चन है, आपको कुछ अर्दन पॉट्स दे सकते हैं एग्जाम में और पूछ सकते हैं कि बताइए कौन सा अर्दन पॉट है। तो अर्दन, अर्दन यानी कि मिट्टी के जो बर्तन होते हैं, कुल्हड़ जिसमें चाय पीते हैं, गुल्लक जिसमें आप चीजें स्टोर करते हैं, दिया जलाने के काम आता है वेरियस ओकेजन्स पे। तो देखिए ये वाला जो है ये है गुल्लक, और बाकी भी जो अगर आपको देखने हैं कि कौन सा पॉट कैसा दिखता है तो आप इस चैप्टर की वर्कशीट देख लीजिएगा, उसमें डिटेल से बताए हुए हैं आपको। तो यानी कि आपका यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट है, this is गुल्लक। यहाँ से आप पैसा इसमें डालते हैं और वो कलेक्ट होता रहता है और बाद में इसको तोड़ के फिर निकाला जाता है पैसा।
फुदगुदी एंड बनाटे वर, बनाटे और फुदगुदी, ये स्पैरो और ये जो था आपका क्रो, वो क्या थे? स्ट्रेंजर्स थे, एनिमीज ये थे या फिर फास्ट फ्रेंड थे? अजनबी थे, दुश्मन थे या फिर अच्छे दोस्त थे? तो वो दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे। ऑप्शन आपका आपका सी करेक्ट है। आइडेंटिफाई द करेक्ट सीक्वेंस, सही सीक्वेंस क्या है? रिवर के बाद पॉटर, उसके बाद क्ले पिट, उसके बाद ब्लैकस्मिथ, या फिर सबसे पहले potter, river, clay pit and blacksmith, blacksmith, river, potter या फिर क्ले पिट। तो करेक्ट है, सबसे पहले वो रिवर के पास जाता है, रिवर कहती है पानी ले लो, लेकिन पहले पॉट लेके आओ, फिर वो पॉटर के पास जाता है, पॉटर कहता है मिट्टी लेके आओ, फिर वो क्ले पिट के पास जाता है, क्ले पिट कहता है ट्रॉवल लेके आओ, फिर वो ब्लैक स्मिथ के पास जाता है। तो यानी कि आपका ऑप्शन ए करेक्ट है, ये आपकी सही करेक्ट सीक्वेंस है। दिस क्वेश्चन इज इंपॉर्टेंट, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है आपका। In the early time pots were made of, early time पहले के ज़माने में पॉट्स किस चीज़ के बनते थे? आपके ऑप्शंस हैं steel and clay, clay and stone, aluminium and iron. तो पहले जो बर्तन बनते थे वो क्ले एंड स्टोन, पत्थर के, उनको उनमें उनको शेप देके, और क्ले मिट्टी के बर्तन बना करते थे, यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट है। आजकल तो स्टील, एल्यूमिनियम एंड आयरन के तो बर्तन नहीं बनते हैं, वेरियस इंस्ट्रूमेंट्स आपके बनाए जाते हैं, तो आजकल इनके बनते हैं, बट स्टार्टिंग में क्ले एंड स्टोन के बनते थे। और देखिए कुछ अर्लियर टाइम्स के बर्तन भी आपको दिखा देते हैं इस तरीके के। देखिए ये स्टोन के बने हुए हैं, जो कि आज तक भी ख़राब नहीं हुए हैं, इतने अच्छे से बनाए हुए थे। जो स्टोन्स हैं, जो पत्थर है, उनको कट करके, और ये कुछ मिट्टी के बने होते थे, मिट्टी के बना के और फिर उनको अच्छे से सुखा के एंड उनको थोड़ा सा बेक करके जो बनाए जाते थे कुछ पुराने बर्तन। Next is which of the following isn't made up of clay. इनमें से क्या चीज़ क्ले की नहीं बनती है, मिट्टी की नहीं बनती है? सुराही, घड़ा या फिर कुकर। तो सुराही भी बनती है, घड़ा चीज़ें स्टोर करने के लिए, घड़ा पानी स्टोर करने के लिए, कुकर लेकिन नहीं बनता है, तो ऑप्शन आपका सी करेक्ट है। Pots are baked in, pots को किस चीज़ में बेक किया जाता है? सन में, चूल्हे में या फिर किल्न में? तो उसको किल्न में बेक किया जाता है, ऑप्शन आपका सी करेक्ट है यहाँ पर। किल्न को बोलते हैं भट्टी हिंदी में। सन सुखाया जाता है, ड्राई किया जाता है सन में, लेकिन बेक किया जाता है, ड्राई बेक किया जाता है किल्न में। अरेंज इन करेक्ट ऑर्डर, अच्छा क्वेश्चन है, सही ऑर्डर बताइए कौन सा है। तो सबसे पहले आप इसमें क्या करते हैं, जो आपका मिट्टी है उसको dry, sorry not dry, dough करते हैं, यानी कि उसको गूंथते हैं, क्ले को प्रिपेयर किया जाता है, उसमें कुछ मिट्टी में कुछ पानी डाल के अच्छे से, उसके बाद उसको शेप देते हैं व्हील के ऊपर, जो पॉटर व्हील होता है, जिसको कि आप हिंदी में चाक भी बोलते हैं, पॉटर्स व्हील को, उसके ऊपर उसको शेप दी जाती है जो भी बनाना है आपको उसकी। उसके बाद उसको ड्राई किया जाता है सन में, सूरज में सुखाया जाता है, उसके बाद sorry dry pot into sun, dry pot, ये दो बार हो गया। आ, उसके बाद उसको किल्न में बेक किया जाता है, बेक्ड इनटू किल्न।
Okay, this is fourth step. और उसके बाद उसको डेकोरेट किया जाता है पेंट से अच्छे से, तो यानी कि फिफ्थ है सुंदर दिखाने के लिए। तो ये स्टेप्स हैं आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उसको बनाने के। हो सकता है आपसे क्वेश्चन डिस्क्रिप्टिव उसमें पूछ लिया जाए कि write all the steps of making pot, तो उसमें ये आप लिखेंगे पहले क्ले को ड्रॉ करना या फिर प्रिपेयर करना, उसके बाद शेप देना, उसके बाद उसको सन में सुखाना, क्योंकि सीधा है अगर आप उसको किल्न में डाल देंगे तो उसकी शेप खराब हो जाएगी। पहले उसे थोड़ा सा आप सूखने देंगे, उसके बाद उसे किल्न में बेक करेंगे, उसके बाद उसको पेंट करेंगे और डेकोरेट करेंगे। Art of making pots is called, जो पॉट बनाने की आर्ट है, कला है, कोई नहीं बना सकता, उसको क्या कहा जाता है? पॉटरी, पोएट्री या फिर पॉल्ट्री। पोएट्री कहते हैं कविता लिखने की जो आर्ट होती है, पोल्ट्री बोलते हैं जो आपकी हेन मुर्गियां जो पाली जाती है उसको, और पॉटरी बोलते हैं आर्ट ऑफ मेकिंग पॉट्स। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट है, कंफ्यूज नहीं होना है पोएट्री, पोल्ट्री, पॉटरी में। P O double T E R potter and Y pottery art को कहते हैं। सो दैट्स ऑल स्टूडेंट्स, ये था आपका पार्ट वन इस वीडियो का, जिसमें हमने स्टार्टिंग के थ्री चैप्टर्स कवर कर लिए। Rest of the chapters we will do in another video. So thank you so much for watching and wait for next video to come.